हेलो स्टूडेंट, हम लोग कैसे physics का तैयारी करें, how to prepare the subject physics, exam देने के पर्पज़ से कैसे chapter वाइज हम लोग को तैयारी करना चाहिए। और उसमें आज हम चाहेंगे आप लोग को इलेक्ट्रिक चार्जेज एंड फील्ड के बारे में बताना। इलेक्ट्रोस्टैट का फर्स्ट chapter, उसमें कौन सा बात को ज़्यादा विशेष ध्यान देना चाहिए जिससे कि आप उसकी तैयारी अच्छा करें। हम लोग जानते हैं कि electrostat is the study of the charges at rest होता है, but what formula we should bear in mind and how to utilize that formula. तो सबसे पहले अगर बात कहा जाए तो चार्ज के बारे में बात आता है, वो हम आपको बताएँगे कि आप कौन-कौन सा चीज़ बोर्ड पर्पस से केयरफुली रिवाइज करेंगे। तो इसी पर्पस से हम इसको आपको बता रहे हैं। तो chapter नंबर वन हम यहाँ पर बताएँगे आपको, chapter नंबर वन। तो आप केयरफुली देखें, सबसे पहले उसका प्लानिंग कर लें इलेक्ट्रोस्टेट का, इलेक्ट्रिक चार्जेस, इलेक्ट्रिक चार्जेस। हम ज़्यादा डीप में नहीं जाएँगे इसमें, लेकिन इसकी तैयारी कैसे करनी चाहिए, उसमें कौन सा formula यूज होगा जो हमको ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये chapter नंबर वन का केयर करें। और सबसे इम्पॉर्टेंट formula इस chapter में जो आएगा कि जो भी चार्ज हम लोग यूज करेंगे वो चार्जेज एट रेस्ट होंगे, चार्जेज एट रेस्ट। दूसरा बात, जब चार्जेज एट रेस्ट है तो क्वांटाइजेशन का मतलब क्या होता है? क्वांटाइजेशन के अनुसार जो formula आता है वो कौन सा formula है? How to calculate the total amount of charge distributed over the surface. तो हम लोग क्या करेंगे, उसमें क्वांटाइजेशन का formula लगाएँगे। उसमें क्या होता है, एन टाइम्स ई, ये formula नंबर वन आप केयरफुल रहें। अब इसमें ये पता है कि एन क्या है, एन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है, जो सारे लोगों को पता है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है, लेकिन E stand for the charge on each electron. तो चार्ज ऑन ईच इलेक्ट्रॉन कितना होता है? 1.6 into ten the power minus nineteen coulomb. ये आपको केयरफुल रहना है, ये वैल्यू आपको लर्न करके ध्यान रख के रखना है। इन्हें की सोचना है इसमें कि 1.6 लिखे कि 9.6 लिखे, इसमें केयरफुल रहना होगा। तो बेसिक क्वांटम ऑफ चार्ज में ये वैल्यू ध्यान में रखना है, टोटल वैल्यू रखने का जरूरत नहीं है। 1.6 into ten to minus nineteen coulomb रख दिए, काफ़ी है इसमें, ये ऑर्डर से हमको पता चल जाएगा। Smallest amount of charge that are called basic charge on electron. So according to quantum theory and quantization of charges, the, the total amount of charge is the n integral of the charge on each electron. तो ये बात का ध्यान रखते हैं। दूसरा बात आता है, एक और चीज़ है इसमें इंपॉर्टेंट बात, कि जब आप charge equal to N into E लेते हैं तो प्लस माइनस दोनों चार्ज का ले सकते हैं। तो एन का कोई भी वैल्यू भरे, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ले लें, 1 2 3 कुछ भी करें, हाँ वो यहाँ पर काम आ जाएगा। दूसरा बात इंपॉर्टेंट है, जब हमने क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज का formula यूज कर लिया तो आप देखिए कि बहुत सारा बच्चा लोग जो है कूलम्स लॉ, कूलम्स लॉ पढ़ा है। What is the meaning of Coulomb's law? Her student को कूलम्स लॉ का formula को केयरफुल रहना चाहिए। आप कूलम्स लॉ सब कुछ जान रहे हैं, तो कूलम्स लॉ में सबसे पहले तो तुम पॉइंट चार्ज का मतलब समझो कि यहाँ पर पॉइंट चार्ज कैसे लिखा गया, उसका सेपरेशन को दिखाओ सेंटर टू सेंटर। मान लो R is the distance between the two charges. Point charge का नाम रख लिया जाता है, एक क्यू वन रहता है, दूसरा क्या रहेगा, क्यू टू रहेगा। अब यहाँ पर कूलम्स formula जो लिखते हैं तो हमको केयरफुल रहना पड़ता है कि ये फोर्स का जो वैल्यू होता है वो कितना होता है, one upon four pi epsilon naught charge one into charge two divided by R square. ये एग्जैक्ट formula है, इसमें कोई चेंजिंग नहीं आ रहा है। लेकिन यहाँ पर ये बात हो रहा है कि one upon four pi epsilon naught ये होता क्या है, क्या रखता है ये मीनिंग, तो आप इसको ध्यान में रखें, इप्सिलॉन नॉट का केयरफुली इसको केयर करें। ये परमिटिविटी ऑफ द, ये परमिटिविटी बोलता है इसको, हाँ परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस बोला जाता है इसको।
और इस बात का ध्यान रखा जाता है। फिर आप कूलम्स लॉ पढ़ रहे हो तो ये भी केयरफुली रहो कि one upon four pi epsilon naught जो है वो क्या होता है। ये कोई कांस्टेंट मान लिया गया है प्रोपोर्शनलिटी को रिमूव करने के लिए, और इसको nine into ten the power nine के रूप में न्यूटन इंटू मीटर का स्क्वायर बाई कूलम का स्क्वायर। अब न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कूलम स्क्वायर, ये ध्यान रखना होगा कि आप whether you are writing the SI unit correctly और नॉट. अगर इसमें जरा सा भी गलती होगा तो आप रॉन्गली इंट्रोड्यूस कर दोगे सारा वैल्यू को। तो आसान है, कोई बच्चा को अगर कूलम्स लॉ का केयर करना है तो एक चीज़ और केयरफुली होना चाहिए इसमें, वेक्टर फॉर्म में लिखने का तरीका भी जानना चाहिए। कूलम्स लॉ वेक्टर फॉर्म में लिखने के लिए काफ़ी बच्चा में टेंशन रहता है, हाँ, उसको ये पता नहीं रहता है कि कैसे हम लिखें यहाँ पर। तो आप यहाँ पर थोड़ा सा केयरफुली रहें। अगर हम इसी डायग्राम में थोड़ा सा चेंजिंग ला दें, थोड़ा सा फोर्स को इधर दिखा दें और एक इधर भी दिखा दें, आप देखिए चेंजिंग ला दिए दोनों का। अब चार्ज वन है या चार्ज टू है, तो आप देखिए जिधर फोर्स जाएगा, मान लीजिए फोर्स लग रहा है सेकेंड चार्ज पे, लेकिन लगाने वाला कौन है, फर्स्ट चार्ज, तो हम एफ टू वन उधर ले गए। अगर फोर्स एक्सपीरियंस हो रहा है क्यू वन पर, क्यू टू के कारण, तो एफ वन टू लिख रहे हैं। तो ये ध्यान में रखना पड़ता है। फिर एक और तरीका चेंज हो जाता है वेक्टर फॉर्म में। आप वेक्टर जब लिखते हो तो ये भी ध्यान रखो, अगर आप आर का रिलेटिव डिस्टेंस देख रहे हो क्यू वन से क्यू टू के बीच में, तो आर वन टू बोलो, ठीक है। जब आर वन टू बोलोगे तो इसके डायरेक्शन में एक यूनिट वेक्टर एक्ट करेगा, वो आर जाएगा वन टू का कैप वन के centre one Q one to Q two की ओर। और जब यही अगर क्यू टू से के कारण क्यू वन पर फोर्स लेगा तो यूनिट वेक्टर काम करेगा आर टू वन। तो यहाँ पर यूनिट वेक्टर का कंसेप्ट आ जाता है, तब वेक्टर फॉर्म में formula लिखते हैं। जैसे मान लो हमको लिखना रहेगा या आपको लिखना है, तो आप यहाँ पर अगर लिखना चाह रहे हो कि फोर्स कैसे लिखें, तो सारा चीज़ वही रहेगा, one upon four pi epsilon naught भी रहेगा, चार्ज वन रहेगा, चार्ज टू रहेगा। बट अब यहाँ से केयरफुली हमको देखना होगा कि क्या हो रहा है। जैसे मान लो फोर्स एक्टिंग ऑन हम लिखना चाह रहे हैं टू पर ड्यू टू वन, तो फोर्स एक्सपीरियंस कौन कर रहा है, टू कर रहा है, क्यू टू कर रहा है, किसके कारण कर रहा है, क्यू वन के कारण कर रहा है। तो फोर्स एफ टू वन लिखेंगे तो line joining the distance of the one to the two और उसका स्क्वायर हो जाएगा। और कैप किधर जाएगा, तो एफ टू वन का जो डायरेक्शन है वो line joining the centre of Q one से क्यू टू की ओर है, तो कैप लग जाएगा। ये हुआ वेक्टर फॉर्म में लिखने का तरीका। तो आप इसको ध्यान रखें कि कैसे लिखा गया। अब इसको देखिए, ठीक है, अब यहाँ देखिए, अगर हम फोर्स को लिखना चाह रहे हैं F one two left side वाला फोर्स, तो फिर वही लिखेंगे one upon four pi epsilon naught लिख देंगे, चार्ज का product Q one Q two ले लेंगे, और एफ वन जो है वो centre two to two one की तरफ है, स्क्वायर जाएगा, और unit vector centre two to centre one की तरफ जाएगा। ये दोनों जो formula लिखा गया इसी को vector form of Coulomb's law बोला जाता है। तो ये केयरफुली रहना चाहिए कि how we are able to write the formula. Take care of the separation of the two charges, also take care of the unit vector acting by joining the center of the charge due to which the force is acting on the first charge. ये सब का केयर किया जाता है। फिर आप के का जो value nine into ten to power nine लिखते हो उसका यूनिट पर ध्यान रखो। हाँ, permittivity of the free space का पूरा वैल्यू जानो कि कितना होता है। बहुत सारा बच्चा को याद नहीं रहता है। अब याद नहीं रहने का कोई उपाय क्या है, इसको लिखो। Eight point eight five four जो होता है into ten power minus twelve होता है। ये permittivity of the free space का वैल्यू है, तो न्यूटन से रिलेटेड है। हाँ, न्यूटन से रिलेटेड है और चार्ज के नीचे है, तो इसका वैल्यू जब हम लाना चाहेंगे तो यहाँ पर ध्यान रखेंगे कि वैल्यू कैसे लाया जाएगा। कूलम तो है, कूलम का स्क्वायर है, न्यूटन नीचे आएगा इसके पास में तो पर न्यूटन बोलेंगे, और डिस्टेंस में क्या है, मीटर स्क्वायर है। तो ये जो यूनिट लिखा जाता है परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस का, इसका केयर किया जाता है। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि इलेक्ट्रोस्टेट का जो पहला chapter होता है उसमें छोटा-छोटा बात का ध्यान रखना पड़ता है। और एक चीज़ और है, ऐसा यूनिट पर विशेष ध्यान रखना पड़ता है हम लोग को। और टोटल जो one upon four pi epsilon naught का वैल्यू लिखे nine into ten की पावर नाइन, उसको केयरफुली यूज करना चाहिए। हाँ, उसके बाद आप देखिए कि अगर हम one upon four pi epsilon naught into epsilon ये जब लिखते हैं, आप इसको डायरेक्ट यूज कीजिए। जो डायरेक्ट में मैंने लिखा था कि nine into ten की पावर नाइन होता है, तो न्यूटन का मीटर स्क्वायर के साथ साथ पर कूलम स्क्वायर होता है। ये वैल्यू के कारण क्या होता है कि कोई भी कूलम फोर्स का न्यूमेरिकल जो रहेगा, कोई formula रहेगा, आप direct nine into ten की पावर नाइन लिख के आप charge one into charge two और डिवाइडेड बाई चार्ज वन और charge two divided by R square का यूज कर सकते हैं। तो this is the useful formula for numericals problem. तो न्यूमेरिकल्स के लिए यूज करते हैं हम लोग, ये formula बना लेते हैं। आप उसी तरह थोड़ा सोचो, पढ़ते पढ़ते बीच में आ जाता है कहीं कहीं पर एक टर्म आता है, एक formula है, उसको डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट के नाम से जाना गया है। वो बहुत सारा, बहुत बार ये बोर्ड एग्जाम में ये टर्म पूछा गया है। हाँ, डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट क्या होता है, तो लैटिन वर्ड में कप्पा बोलते हैं, लेकिन हम लोग लोकल टीचर लोग या स्टूडेंट लोग के बोल देते हैं कांस्टेंट। अब बात यहाँ पर आती है कि डायलेक्ट्रिक जो वर्ड यूज़ किया गया, डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट होता क्या है। तो जब हम कूलम्स लॉ का कंपेयर करते हैं, उससे जब वैल्यू लाते हैं, और तो डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट का डायरेक्ट तुम formula ध्यान रखो कि जो फोर्स लगेगा वैक्यूम में मान लो चार्ज को रख दिया गया और किसी मीडियम में रख दिया गया, तो मीडियम का कोई खास नाम नहीं है, आप खाली एम फॉर मीडियम मान लो, तो F naught by F M को डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट बोलेंगे। और जब इसको तुम डिवाइड करोगे कूलम्स लॉ में, देखो यहाँ एफ नॉट लिख दो, परमिटिविटी वन बाई परमिटिविटी ऊपर आ जाएगा, और नीचे में जाओगे तो वन बाई इप्सिलन रहेगा, तो वो उल्टा हो जाएगा, इप्सिलन ऊपर चला जाएगा, देखो गौर से हम डायरेक्ट लिख रहे हैं, और इप्सिलन नॉट नीचे आ जाएगा। तो फोर्स का रेशियो वैक्यूम टू मीडियम रहेगा, जबकि इप्सिलन का जो रेशियो रहेगा मीडियम टू वैक्यूम रहेगा। तो थोड़ा सा ये रिलेशन पर केयरफुली रहना पड़ता है, रट उठ के आप तो चल नहीं सकते हो। और इसी डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट को लोग रिलेटिव परमिटिविटी इप्सिलन आर भी बोलते हैं। तो कितना आसान काम है कि when we are going to revise for the board purpose and we are going to summarise all the things, we should take care of the Coulomb's law, we should take care of how to write the Coulomb's in the vector forms and how to decide the unit vector acting between the two charges. We should also take care of epsilon naught, the value 8.854 10 to the minus 12, ये जो रहता है इसको ध्यान रखना पड़ता है। आप formula को ध्यान रखो कि formula में इप्सिलन नॉट कहाँ है, तो न्यूटन को उठा के यहाँ ले जाओ, इप्सिलन नॉट को यहाँ रखो, तो जब फोर्स नीचे रहेगा तो इप्सिलन का काउंटिंग में न्यूटन से डिवाइड हो रहा है तो न्यूटन इन्वर्स हो जाएगा। कूलम ऊपर है, कूलम का स्क्वायर हो गया, और डिस्टेंस का स्क्वायर नीचे है तो पर मीटर स्क्वायर हो गया। ये काफ़ी रिमार्केबल बात है। तो अगर आप सीक्वेंस में इसको रिवाइज करोगे तो ये बात को तुम लिख सकते हो अच्छे से। तो ये भी ध्यान में रखना चाहिए कि डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट अगर आता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, एक नंबर का क्वेश्चन तो जरूर आता है बोर्ड एग्जाम में, कहीं ना कहीं पर लिंकेज कर दिया जाता है क्वेश्चन का। तो ये डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट को आप स्टार मान लो, very important terms in the electrostatics, specially the terms dielectric constant and relative permittivity. इसी को देखो थोड़ा आगे जाके कोई टीचर बोला नहीं हम इप्सिलन के नहीं बोलेंगे, हम बोलना चाहते हैं इप्सिलन आर। तो इप्सिलन आर का मतलब क्या होता है? Relative permittivity. तो कहीं पर ये टर्म को ध्यान में रखो कि रिलेटिव परमिटिविटी, परमिटिविटी, ये इप्सिलन आर इसका सिंबल है और formula सेम है, तो ये ध्यान में रखना चाहिए। ओके, और फिर देखते हैं नेक्स्ट में हम एक formula और लेंगे। हम्म, एक formula और ले रहे हैं यहाँ पे। यहाँ पर अब आ जाइए कि अगर आपको डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट का यूज करना है तो आप यहाँ पर ध्यान रखो कि भाई के का formula हमने पढ़ा था क्या, तो F naught by F M, ये बार बार हम लिखते हैं। इससे फ़ायदा क्या है कि कोई क्वेश्चन में मान लो पूछ लिया कि फोर्स बताओ किसी मीडियम में, तो ओरिजिनल जो फोर्स कूलम का लग रहा था उसको के से डिवाइड करोगे तो तुम्हारे पास एक वो फोर्स आ जाएगा जो तुम्हारा डायरेक्टली मीडियम में चार्ज को रखा गया था। तो how to calculate the force acting between the same two charges when placed in the given medium if the dielectric constant is given K. तो यहाँ पर जब वैल्यू रहेगा तो ओरिजिनल फोर्स जो वैक्यूम वाला रहेगा उससे तुम इसको डिवाइड कर दोगे तो इससे तुम्हारा आ जाएगा। दूसरा बात और है, छोटा छोटा बात है, अगर आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो सीबीएसई बोर्ड के साथ साथ तो फिक्स नॉलेज तो काम चलेगा नहीं, फिक्स नॉलेज चलेगा नहीं। There must be some force also. तो एक ग्रेविटेशनल फोर्स होता है, तो अगर आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स को एफ ही बोल दिए जो कूलम्स फोर्स है, और ग्रेविटेशनल फोर्स को मैंने एफ लेकर के कुछ ग्रेविटेशन के सिंबल में जी रख दिया, अगर कोई स्टूडेंट इसको डिवाइड करेगा तो कुछ ना कुछ formula लाएगा। इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स में जो रिलेशन रहेगा और ये दोनों को डिवाइड करके एक formula लाएँगे हम लोग। तो ग्रेविटेशनल फोर्स में हमको मालूम था कि न्यूटन्स ने दिया था, तो न्यूटन्स ने जब दिया था तो उनका जो formula आया था उसमें बड़ा वाला जी था, मास ऑफ अर्थ था या किसी एक पॉइंट का था, हाँ, और मास ऑफ दी दूसरा पॉइंट है, मान लो कुछ दूसरा ले लिया, प्रोटॉन पी के लिए ले लिया या न्यूट्रॉन के लिए लिया, कुछ ऐसा माइक्रोस्कोपिक स्टडी कर लिया और दोनों का सेपरेशन को आर स्क्वायर को ऊपर लेके चला गया। तो यहाँ पर ध्यान रखना है कि जब हम के टाइम्स ई स्क्वायर करेंगे तो ये वैल्यू कितना देगा, तो कोई इसका फिक्स है नहीं वैल्यू, ये साइंटिफिक वैल्यू है 2.27 करके लिया जाता है और करीब करीब टेन टी पावर थर्टी नाइन वैल्यू इसका दिया गया है। तो ये आप ध्यान रखो, ratio of the electric force and gravitational force between the proton and electron. अब देखो यहाँ पर ये मास ऑफ प्रोटॉन के रूप में यह लिया गया एमपी जो होता है, तो मास ऑफ प्रोटॉन, तो जब कोई बच्चा एटॉमिक स्ट्रक्चर पढ़ा होता है तो प्रोटॉन का मतलब जानता है, न्यूट्रॉन का मतलब जानता है, मास ऑफ न्यूट्रॉन। तो जब ऐसा बात होगा तो हम लोग कंपेयर करके फोर्स का केयरफुली देख लेंगे कि electrostatic forces are much stronger than gravitational force. तो ध्यान भी रखना चाहिए, कहीं कहीं पर मान लो पूछ देता है कि which force is more stronger, तो आप बोलो gravitational force is much more stronger than the electrostatic force is much stronger than the gravitational force. तो ये सब का चीज़ का केयर करना चाहिए। ये थोड़ा एक्स्ट्रा बात हो गया, ये कोई ज़रूरी नहीं कि सीबीएसई एग्जाम में आएगा ही आएगा। सीबीएसई एग्जाम में जो आएगा वो तो formula फिक्स हो गया कि ये आएगा ही आएगा, लेकिन आप जब कॉम्पिटिटिव प्रिपरेशन में जा रहे हो तो तुम्हारा फिक्स बाउंड्री नहीं है, किसी का यहाँ पर ये फिक्स नॉलेज नहीं काम करेगा कि भाई डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट आ गया तो मैं बहुत बड़ा तेज़ तरार हो गया, नहीं। आप और आगे बढ़ जाओ, आप कंपेयर करके कुछ वैल्यू को जानो, फिर ये कमेंट को भी रिकॉल करो कि भाई इलेक्ट्रिसिटी फोर्स स्ट्रॉन्गर होता है than that of the gravitational force. ये सारा बात है। फिर हम इससे थोड़ा आगे बढ़ेंगे और आपका चर्चा को हम थोड़ा सा और बूस्टअप करना चाहेंगे। जैसे मान लो कि तुम रिवीजन कर रहे हो, तुमने फोर्स लिखना सीख गया, किसी ने पूछा कि बहुत सारा अगर चार्ज रहेगा, बहुत सारा चार्ज है, मान लो आपका क्यू वन चार्ज है, क्यू टू चार्ज है, क्यू थ्री चार्ज है, सो ऑन सो ऑन, बहुत सारे चार्जेज हैं, क्यू एन चार्जेज हैं, एन चार्जेज आर डिस्ट्रीब्यूटेड, हाँ, N charges, N charges are Q one, Q two, Q three, Q one. अब तुमको यहाँ पर बोल दिया कि हाँ बताओ जी प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन क्या होता है। बहुत बच्चा समझता ही नहीं सुपरपोजिशन का मतलब क्या होता है। सुपर इम्पोज, सुपर इम्पोज का मतलब हो गया सारा चार्ज का प्रभाव और उसके बाद रिजल्टेंट फोर्स क्या होगा। तो एक सिंपल formula में हम लोग रिकॉल करेंगे। मान लो ये सारा चीज का किसी एक चार्ज पर फोर्स लग रहा है, तो हमने सोचा कि चलो जिस चार्ज पे फोर्स अनुभव हो रहा है उसको मैंने exerted force on the Q one मान लिया, ठीक है।
अगर मान लो कि कोई फोर्स लग रहा है क्यू वन चार्ज पर लग रहा है क्यू टू के कारण, तो मैंने उसका नाम दे दिया एफ वन टू। फिर तुम सोचो कि क्यू वन ही फोर्स एक्सपीरियंस कर रहा है लेकिन थर्ड चार्ज के कारण कर रहा है, तो उसको मैं बोलूँगा एफ वन थ्री। तो the charge which is assume is the test charge and forces are acting due to all other charges present. अब देखो वन से एन चार्ज तुम समझे तो क्यू वन को ही डिसाइड कर लिए कि चलो क्यू वन एक ऐसा चार्ज ले लिए हम लोग सिस्टम ऑफ चार्ज में जिसके कारण सब पर इसके कारण फोर्स लगता जा रहा है। जितने भी चार्जेस प्रेजेंट है अराउंड द सिस्टम में वो सब क्यू वन पे लें, तो इस समय क्यू वन टेस्ट चार्ज बन गया। और इस तरह से नंबर ऑफ जितने भी चार्जेस प्रेजेंट रहेंगे all will exert the force on the Q one, so we will write F one N. इसी को प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन बोला जाता है व्यवहारिक तौर पे। और अगर स्टूडेंट चाहे आओ तो अपना काम अच्छा कर सकता है। जैसे फोर्स में क्या होता है, one upon four pi epsilon naught common होता है, और क्या होता है, चार्ज वन होगा। दूसरा चार्ज कौन है जिसके कारण फोर्स लग रहा है, क्यू टू है, तो उनके बीच का डिस्टेंस क्या होगा, आर वन टू का स्क्वायर होगा। तो अगर आप इस तरह से कैप में डालना चाहते हो तो जो भी वन एंड टू के बीच का ज्वाइनिंग है आई एथ में डाल दो। तो अगर हम आई एथ लिख दें तो एन चार्ज के लिए कैलकुलेशन चला जाएगा। तो हम यहाँ चाह रहे हैं कि आप क्यू वन पर रखो और अगर आप आई एथ करोगे तो वन टू थ्री उसी में भर दोगे, और सब का क्या करो, सिग्मा डाल दो। और स्टार्टिंग चार्ज मान लो तुम्हारे पास क्यू वन टेस्ट चार्ज है तो टू से काउंटिंग होगा तो एन तक जाएगा। अब चार्ज वन तो एक्सपीरियंस कर रहा है, बाकी जितने चार्ज सेकंड वाले थे वो कोई भी हो सकते हैं। तो मैंने यहाँ अगर आई धर दिया तो इसको भी आई कर दिया। तो ये अपना तरीका है लिखने का कि कैसे आप एक्सप्रेस करते हो। लेकिन ये बात का ध्यान रखना चाहिए कि superposition principle tell us about how many forces are exerting on the first test charge due to the all other n charges present around it. तो इस तरह से देखते हैं कि हम लोग ये कैसे फोर्स का रिलेशन लाते हैं। और भी चीज़ है जो छोटा-छोटा बात है, केयरफुली देखना पड़ता है। कोई तुमसे बोला चलो इलेक्ट्रिक फील्ड का नाम सुने हो, हर आदमी बोलता है हाँ सर जान रहे हैं। कैसे? तो इलेक्ट्रिक फील्ड जो, अब फील्ड का मतलब ये लोग सोच रहा है कि स्पेस होगा, कोई चार्ज होगा वहाँ, मान लो कि कोई चार्ज है उसके चारों तरफ ऑल अदर स्पेस है, तो अगर कोई चार्ज बॉडी के अराउंड में कोई स्पेस आ गया और वहाँ पहले बाद में कोई चार्ज यहाँ आ गया क्यू नॉट, तो गिवन सोर्स चार्ज और किसी और अदर चार्ज अगर प्रेजेंट हो गया तब वहाँ दोनों के बीच में फोर्स लगना चालू हो जाएगा। तो कॉमन सेंस में एक formula ध्यान रखा जाता है कि कौन सा फोर्स लग रहा है और कौन अनुभव कर रहा है। तो फोर्स एग्जर्ट जो हो रहा है उसका केयर किया जाता है, फोर्स को कौन अनुभव कर रहा है। अगर आप टेस्ट चार्ज ही अनुभव कर रहा है, सोर्स चार्ज ये है, तो फोर्स डिवाइडेड बाय चार्ज यहाँ लिखना पड़ता है। फील्ड का ओरिजिनल formula है ये। आप अगर फोर्स यहाँ लिखते हो तो चार्ज लिख दो। अब चार्ज जो यहाँ है, मान लो तुमने पूरा मेन चार्ज को क्यू नॉट बोल दिया, अब कोई दूसरा चार्ज यहाँ आ गया, कोई भी चार्ज आ सकता है, क्यू आई हम ले लिए वन टू थ्री कुछ भी। तो जो टेस्ट चार्ज अनुभव करेगा, एक्सपीरियंस करेगा, तो force experience by test charge in the space around the given charge, तब वो इलेक्ट्रिक फील्ड बन जाता है। तो ये formula को ध्यान रखो। हाँ, जो बच्चा कूलम्स फोर्स जान रहा है वो फील्ड लिख सकता है चार्ज को डिवाइड कर कर इसमें। और यहाँ आसान तरीका है, फील्ड का मेजरमेंट कैसे करोगे, रट के तो चलोगे नहीं। फील्ड फोर्स से रिलेटेड है, चार्ज से रिलेटेड है, तो तुम इसका एसआई यूनिट तो लिखना सीख लो। कैसे लिखोगे, how to write the SI unit of electric field. तो इसका एकदम बेसिक formula आ रहा है यहाँ पर, ऊपर में न्यूटन है, नीचे में कूलम है। तो जब तक आप न्यूटन पर कूलम नहीं देखोगे तुम इलेक्ट्रिक फील्ड का डिसीजन नहीं ले सकते। इलेक्ट्रिक फील्ड का डिसीजन लेने के लिए न्यूटन पर कूलम लेना होगा। तो ये बात का ध्यान रखो कि कैसे ले रहे हैं हम लोग यहाँ पे। और, और भी कुछ छोटा-छोटा बात है जो इसमें काम आता है। आप इलेक्ट्रिक फील्ड में एक चर्चा आ जाता है कि आपसे कोई डायमेंशन पूछ बैठेगा, कैसे लिखोगे इलेक्ट्रिक फील्ड का डायमेंशन। कोई मान लो बोल दिया तुमसे, यहाँ पर मान लो इलेक्ट्रिक फील्ड लिया हुआ है, तुमको बोला write the dimension of electric field, तो दिक्कत हो जाएगा। जो बच्चा को formula नहीं मालूम है कि force experience by the test charge होता है, वो कभी भी नहीं लिख सकता है। एक चीज़ और है, जब वर्ड डायमेंशन आ जाता है, जब word dimension of electric field लिख देता है, हाँ, तो ये ध्यान रखना चाहिए। ब्रैकेट ले लो, वेक्टर देने का जरूरत विशेष नहीं रहता है। अगर आपका आदत है कि आप वेक्टर में लिख रहे हो तो ठीक है, but when you are keeping the bracket that you are going to change the electric field as a magnitude. तो ध्यान में रखना चाहिए, आप फोर्स का केयर करो, फिर आप ये केयर करो कि चार्ज को तुम कैसे लाओगे डायमेंशन। बहुत सारा छोटा छोटा बात इसमें काम आ जाता है। जो बच्चा फोर्स के बारे में पढ़ा है तो न्यूटन्स लॉ भी तो पढ़ा है, वो मास इंटू एक्सेलरेशन भी तो पढ़ा है, और ये मैकेनिक्स का नॉलेज यहाँ काम आएगा, ये नहीं कि फिक्स हो जाएगा इलेक्ट्रोस्टैट में। चार्ज है तो करंट इंटू टाइम भी तो पढ़ा है बच्चा, तो चेंज हो रहा है बात। अब एक चीज़ और है कि डायमेंशन एक ऐसा chapter है जहाँ बाउंड्री से बाहर हो जाता है थिंकिंग, वहाँ फिक्स नहीं है कि you are discussing the electrostat and you will not use the meaning of the current, ये सब वहाँ फेल कर जाता है, ये सब एक्सेप्शनल नॉलेज का चीज़ है। यहाँ जैसे यहाँ पर मास ले लिया अलग, एक्सेलरेशन ले लिया अलग, डिवाइडेड बाय करंट का मेजरमेंट के लिए अलग और टाइम मेजरमेंट अलग। अब स्टैंडर्ड यूनिट का जो मेजरमेंट देते हैं जो आपने इलेवेंथ क्लास में पढ़ा है, capital M power one, acceleration L T minus two, ये डायरेक्ट मैंने लिख दिया, आपको इसका नॉलेज पहले से है। करंट को मेजर कौन करता है, एम्पियर। टाइम का मेजरमेंट क्या है, कैपिटल टी, ब्रैकेट दे दो, जल्दी से अरेंज करो। तो मास का मास हो गया पावर वन, एल एक ऊपर है और कहीं नहीं है तो वन पावर में जाएगा, टी माइनस टू ऊपर में है, एक माइनस वन ऊपर जाके और लग जाएगा, एम्पियर उसके बगल में है, पर एम्पियर हो जाएगा। पूरे को ब्रैकेट में डालो, ये तुम्हारा आंसर हो जाएगा। तुम इसको और सजाना चाह रहे हो, सजा दो, M L T minus three और एम्पियर पर power minus one, this is your answer. तो एक मैंने एक एग्जाम्पल ले लिया कि कोई, कोई स्टूडेंट अगर रिवीजन करता है या अपना, अ, फीड करता है मेमोरी पावर में, टेक्निक को अपनाता है, तो वो कोई जादू का छड़ी नहीं है। You just write the formula, you keeping mind the force is decided by the Newton, so with the help of mechanics you write the meaning of the force, mass into acceleration, and then you think of about the charge, because charge is at rest, so there is no discussion of motion, but charge can be related with the product of the current and and time. So current and time will give the amount of charge also. So we take help of that concept and we put the standard symbol of the mass and length and time and current A, and then we get the relation ML T minus 3 per ampere A raised to power minus 1, which are the dimensional formula. तो इस तरह से देख रहे हैं कि छोटा-छोटा बात कहीं-कहीं हम लोग को केयरफुली देखना पड़ता है कि कैसे हम लोग लिखें, ठीक है। तो यहाँ पर ये बात आ गया कि आपने इलेक्ट्रोस्टेट का इस मामला में formula जान गए, डायमेंशन लिखने के लिए कोई भी formula यूज करेंगे। अब आप नेक्स्ट formula देख लें। अगर कोई बोला आप अभी जस्ट थोड़ा देर पहले प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन का नाम सुने थे, लेकिन आप ये भी जानिए कि कोई स्टूडेंट आपसे इलेक्ट्रिक फील्ड का formula किसी और के कारण भी पूछ सकता है। जैसे मान लो इलेक्ट्रिक फील्ड कोई बोला कि हाँ बताइए, हाँ इलेक्ट्रिक फील्ड बोल दिया कि चलो due to a point charge बताइए। अब तो ये दिक्कत हो गया, पॉइंट चार्ज के कारण बताइए। अब इलेक्ट्रिक फील्ड का formula लिखने के लिए आपको कूलम्स फोर्स का सहारा लेना पड़ेगा। एफ बाई क्यू नट ले रहे हैं। अब हम सोचे कि चलो फोर्स है तो एक बटा फोर पाई एप्सिलॉन नॉट तो रहेगा ही रहेगा, थोड़ा ठीक से एप्सिलॉन नॉट लिखा जाता है। और कूलम्स फोर्स, अब आप यहाँ क्यू नॉट लिखे हो तो क्यू नॉट दोगे, कोई चार्ज को क्यू लिए हो, पॉइंट चार्ज है, कोई भी क्यू है और उसके बीच का डिस्टेंस है आर स्क्वायर। अब तुम गौर करो, आज जो तुम्हारा फोर्स का formula लिख दिया तो नीचे में एक और है ना क्यू नॉट, फील्ड का formula लिख रहे हैं ना, तो ये क्यू नॉट और ये क्यू नॉट हट जाएगा, तो तुम्हारे माइंड में ये रहना चाहिए कि सर ठीक है फोर पाई एप्सिलॉन नॉट यहाँ रखे और क्यू बाई आर का स्क्वायर, ये चलेगा फील्ड का formula. अभी सारा स्टूडेंट को इसका ध्यान रखना है। आपको न्यूमेरिकल्स प्रॉब्लम अगर फील्ड पे आएगा तो आप ये formula यूज करेंगे और इसमें कोई भारी नहीं है। आप फोर्स का सहायता से क्यू नॉट को हटा सकते हो और आराम से जिस चार्ज के कारण फील्ड है बस वही चार्ज है। अब कोई टीचर यहाँ पर क्यू लिख रहा है तो क्यू में आंसर जा रहा है, कोई टीचर बोले हम कैपिटल क्यू लिखेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, अंडरस्टैंडिंग चेंज नहीं हो रहा है। आप बड़ा क्यू लिखो छोटा क्यू लिखो उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। इलेक्ट्रिक फील्ड आप ला सकते हो, लेकिन बात है कि आप यहाँ पर ये भी पूछ देगा ना कि फील्ड का डिपेंडेंस कैसे जा रहा है, वन बाई आर स्क्वायर जा रहा है, तो ये ज़्यादा ज़रूरी है बोर्ड एग्जाम के लिए। बोर्ड एग्जामिनर अपना रिसर्च क्वेश्चन करते रहेगा और इसी पर एक क्वेश्चन तय हो जाएगा जिसका नाम हो जाएगा variation of electric field with the distance R where the field is produced. तो जब ये बात आता है, अब तुमको बोल देगा plot, plot the graph, teacher research किया, plot the graph of the variation of the electric field R. अब ये देखिए ये बोर्ड का क्वेश्चन बन गया, अब ये मेरा नहीं रहा, किसी का नहीं रहा, ये बोर्ड का क्वेश्चन बन गया। तो जो बच्चों का फील्ड का नॉलेज रहेगा, जो variation of field with the square का डिस्टेंस से जानेगा, वही बच्चा वेरिएशन का ग्राफ ला सकता है। अब यहाँ पर आर लिखना है एक्स एक्सिस पर, और फील्ड को लिखना है बाई एक्सिस की ओर। अगर आप इसमें गलती कर दोगे तो कहीं के नहीं रहोगे, जीरो नंबर मिल जाएगा ओरिजिन के जैसा। No progress, you are lying at the origin. जब ग्राफ का बात आता है, जैसे जैसे आर का वैल्यू हम कम करेंगे फील्ड स्ट्रॉन्गर हो जाएगा। तो फील्ड स्ट्रॉन्गर का मतलब हो गया उसका हाइट ज़्यादा मिलेगा और ऐसे ऐसे डाउन हो जाएगा इधर। अब ये जो ग्राफ का नेचर दिया गया है वो इसलिए दिया गया है, कोई बोला इक्वेशन बताओ तो तुम इक्वेशन के जगह पर फील्ड का formula लिख देना। हाँ, इक्वेशन कोई बोलेगा कि कर्व का इक्वेशन बताओ तो K times Q by R square लिख के छोड़ दोगे। ये ग्राफ का नेचर हो गया, ये इक्वेशन ऑफ ग्राफ हो गया। इस तरह से देखा जा रहा है कि कैसे हम लोग इलेक्ट्रिक फील्ड का हल्का नॉलेज ले रहे हैं तो क्या-क्या हम कर सकते हैं। फील्ड के फोर्स के बहाने फील्ड जान गए, फील्ड के बहाने वेरिएशन जान गए, सेपरेशन का रिलेशन जान गए, कौन सा चार्ज अनुभव कर रहा है, उस किसके कारण फील्ड प्रोड्यूस हो रहा है, ये जान गए हम लोग। तो ये सब केयरफुल रहना चाहिए। फर्स्ट chapter में और भी छोटी-छोटी बातें हैं जो आप ध्यान रखेंगे, मैं यहाँ पर दिखा रहा हूँ आपको। आ, एक चीज़ और है छोटा कि फील्ड का जो बात होता है ना, उसमें स्फेरिकली सिमेट्रिक वर्ड ध्यान रखा जाता है। वो बहुत सारा बच्चों को केयर नहीं रहता है। स्फेरिकली, स्फेरिकली सिमेट्रिक वर्ड यूज किया जाता है। हाँ, ये किस नेचर में आता है? स्फेरिकली सिमेट्रिक इस सेंस में आता है कि जहाँ भी चार्ज पॉइंट चार्ज है तो फील्ड चारों तरफ उसका जाएगा। जैसे मान लो क्यू तुम्हारा बड़ी है ना यहाँ पर, तो ये पॉजिटिव चार्ज बड़ी है, तो चारों डायरेक्शन में फील्ड लाइन जाएगा, ऐसे ऐसे ऐसे। थोड़ा और अच्छा लगना चाहिए, टेढ़ा नहीं होना चाहिए, बेंडिंग नहीं होना चाहिए, बट यू शुड रिप्रेजेंट। अब ये देखो स्फेरिकली सिमेट्रिक नेचर आ गया, ये जो डायग्राम तुम्हारा है, all fields are going away, तो फील्ड का डायरेक्शन बाहर बाहर जा रहा है, ऑल पॉसिबल डायरेक्शन में जा रहा है। There is no certain from the charge, all the field lines are going out and the fields are also represented in all possible direction, and it is supposed to be, uh, spherically symmetric. If it is positive charge, the fields are going out. अगर कोई जबरदस्ती बोल दिया नहीं सर हम माइनस क्यू लेंगे, तो ले लो। माइनस क्यू लेने से क्या होगा, field line will come near to the charge, but the spherical nature will not change. Spherical nature will not change. ये देखो, तो ये सब छोटा-छोटा कंसेप्ट है जो इस chapter को केयर कराता है।
आपका फील्ड है चारों तरफ है, in all possible direction fields are present, but the direction is inwardly and into the charge body. The fields are into the charge body in from all sides. तो ये नेचर को स्फेरिकली सिमेट्रिक बोलते हैं, इसका केयर करेंगे आप लोग, ठीक है। दूसरा बात आता है यहाँ पे, दूसरा बात है, बहुत जगह पढ़े होंगे कि कोई लाइन वायर है, गौर करना, हम वायर को थोड़ा मोटा दिखा रहे हैं, ऐसा इसलिए दिखा रहे हैं, लेंथ हो सकता है, ये वायर बोलेंगे। अब वायर बोलेंगे तभी आप वायर समझेंगे, ऐसा बात नहीं है। हम कंडक्टर बोल देंगे तो क्या दूसरा चीज हो जाएगा। हम बोलेंगे कि इस पर बहुत सारे पॉजिटिव चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन कर दिया मैंने, पूरे सरफेस ऑफ दी वायर पे मैंने पॉजिटिव चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन कर दिया। तो कौन सा चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन किया? तो मैंने सोचा Q is the amount of charge, खाली चार्ज लिख दिए, दिमाग में बैठा लीजिए। अब चार्ज कितना डिस्ट्रीब्यूटेड है, कितना लंबाई कंडक्टर का है, इसका क्या सिंबल है, तो लैम्डा बोलते हैं, कितने दूरी पर है, आर दूरी पर है। तो ये नया वर्ड हो गया, ये एक formula आ गया और नाम इसका पड़ गया linear charge density. Linear charge density, ये भी formula काम का है। आप competitive CBSE board, NCERT question, कहीं से भी कुछ भी टेल में कहीं अटैच कर देगा। Charge per unit length is the linear charge density. तो एक रिकॉलिंग हो गया कि आप पहला बात चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन का जान गए। अगर इसी तरह हम शेप बदल लें, हम थोड़ा और दूसरा आइडिया ले लें, हम मान लिए कि ये कोई ऐसा कंडक्टर है जो देखने में लग रहा है कि कुछ स्पेस को घेर रहा है, थोड़ा ठीक से, यस, ये देखने में लग रहा है कुछ। अब यहाँ पर मैंने सबको चार्ज दे दिया, गौर करो, ऑल साइड्स में उसके सरफेस पर चार्ज मैंने बांट दिया, आगे पीछे फ्रंट में। तो कितना हम चार्ज बांटे, तो क्यू, ये जो वॉल, मान लो V is the volume, पहले तो ध्यान दो कि V वेलोसिटी मत समझ लेना, V जो है वॉल्यूम है, तो V जब वॉल्यूम है और इस पे चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन Q है, तो हम इसको क्या बोलेंगे, हम वॉल्यूम चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन के कारण इसको हम कुछ नया नाम लेंगे, तो रो बोलेंगे, रो एट सर्टेन डिस्टेंस।
कितना चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड है, कितना volume of the space occupied by the conductor है। तो आपको ये formula मिल गया, वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी का ओरिजिनल formula है ये। इसका काफ़ी लॉन्ग डिस्कशन भी है, बट आप एक formula को केयरफुल रहें। कहीं कोई क्वेश्चन में चार्ज आ गया, वॉल्यूम आ गया, वॉल्यूम किसका क्या है, you will decide whether it is given wire, whether it is a cube, a cuboid, circle, any kind of thinking may be there for finding out the volume. अब जब वॉल्यूम की बात आती है तो एरिया इंटू लेंथ भी ले लो, एरिया इंटू साइड हम बोल देते हैं, जनरलाइज कर देते हैं, एरिया इंटू साइड से वॉल्यूम मिल जाता है। तो that is depending on the situation. तो लीनियर चार्ज डेंसिटी के बाद इसका नाम हो गया वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी, इसका नाम ही है वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी। ये सब formula है जो आपको रिकॉल करके रखना चाहिए, कोई ज़्यादा पढ़ने से नहीं होगा। तीसरा है, एक और है, इसको भी ले लीजिए आप। मान लीजिए आप क्या करना चाह रहे हैं, कोई कंडक्टर का एरिया ले लीजिए, कोई एरिया डिसाइड कर लीजिए। अब वो कंडक्टर है तो किसी शेप में है, और इस एरिया को मैंने एस बोल दिया, पूरा एरिया को, ठीक है। अब ये एरिया को ले लिया और इस पे मैंने चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन कर दिया पूरे सरफेस पे, पूरा पॉजिटिव। अब चार्ज जो डिस्ट्रीब्यूट किया उसका नाम फिर क्यू कर दिए और एस फॉर एरिया बोल दिए थे, S is the surface area, surface area बोलते हैं। तो एक आ जाएगा सिग्मा नाम का टर्म आएगा, एट डिस्टेंस आर आएगा, कितने चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड हैं, कितने सरफेस एरिया पर हैं, तो ये सरफेस चार्ज डेंसिटी के नाम से जाने जाते हैं। इसके बिना तो कोई बच्चा इलेक्ट्रोस्टैटिक पढ़ ही नहीं सकता है, ना एग्जाम में कोई क्वेश्चन लिख सकता है। जिस स्टूडेंट को ये पता नहीं है कि सिग्मा क्या है, सरफेस चार्ज डेंसिटी इसका नाम है, पहले तो यहाँ लिख लेना चाहिए। थर्ड पॉइंट का जो नाम है क्या है, सरफेस चार्ज डेंसिटी। आप कहीं पर एक जगह यहाँ लिख लो surface charge density, it is the sigma. ध्यान में रखना, सारा इलेक्ट्रोस्टैटिक का डिस्कशन, chapter 2 का डिस्कशन जो आने वाला टाइम फिर नेक्स्ट वीडियो में मैं लाऊँगा कि सिग्मा कहाँ कहाँ यूज हो रहा है। तो एक छोटा सा बात था, कैसे यहाँ पर लाया गया, formula कैसे लाया गया। तो थ्री डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्जेस को केयरफुली देख लेना चाहिए स्टूडेंट को, लेंथ वाइज, वॉल्यूम वाइज और सरफेस चार्ज एरिया वाइज, तीनों का नाम ध्यान रखना चाहिए। लीनियर चार्ज डेंसिटी क्या है, वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी क्या है, हाँ, और सरफेस चार्ज डेंसिटी क्या है।